आपेक्षिक या आपेक्षिकीय डॉपलर प्रभाव के इस लेक्चर में आपका पुनः स्वागत है। जैसे मैं पुराने कक्षा में की बात करूँ, छोटी कक्षाओं में, खासकर कक्षा ग्यारहवीं की, वहाँ आपने ध्वनि के डॉपलर प्रभाव की बात की थी। शायद आप लोगों को वो याद हो, नहीं भी है तो कोई दिक्कत नहीं। देखिए उसमें क्या हुआ था, हम लोग उस पर पहले बात कर लेते हैं। ध्वनि के डॉपलर प्रभाव के केस में आप लोगों ने क्या किया था, वहाँ ये कहा था कि ध्वनि के वेग पर स्रोत और प्रेक्षक के गति का प्रभाव पड़ता है। मतलब कैसे, जैसे कभी-कभी आप देखे होंगे कि ऑटो वगैरह में कोई स्पीकर लेके रोड में चलते रहते हैं, तो अगर वो ऑटो आपके जितने पास आते जाएगा, ध्वनि की आवृत्ति में परिवर्तन आपको दिखता है। और उसी में किस बात किए थे, अगर वो ऑटो आपसे दूर जाने लगेगा तो, तो भी परिवर्तन दिखता है। और अगर आप और ऑटो दोनों को एक दूसरे की ओर आते हैं तो भी, एक दूसरे से दूर जाते हैं तो भी। इन सारे केसेस पे आपने प्रीवियस क्लास में बात की थी और वहां आपने ये कहा था कि आवृत्ति का सूत्र क्या निकाल के लाए थे आप। वहां आप लिखते थे जो आवृत्ति में परिवर्तन, अगर आवृत्ति को f मान लें तो f dash बराबर f, ठीक, v plus V O by V minus V S. याद आया ये सूत्र? किसी किसी बुक में इसको न्यू लिख देते हैं, है ना। मैं f लिख रहा हूं ताकि आपको इस v और इस न्यू में कंफ्यूजन ना हो। तो यहां पे आपको क्या समझ में आया? यहां ये समझ में आ गया कि आवृत्ति में परिवर्तन निकालने का ये फॉर्मूला है, जहां v क्या है, ध्वनि का वेग, VO क्या है, ये प्रेक्षक का वेग, और ये VS क्या है, स्रोत का। तो इस कैलकुलेशन को जब कर रहे थे आप या डेरिवेशन कर रहे थे, तो आपने कहा था कि ध्वनि के वेग पर प्रेक्षक और स्रोत की गति का प्रभाव पड़ेगा और समय नियत होता है या समय निरपेक्ष होता है। अब अगर मैं आपसे पूछूं कि क्या इसी सूत्र को, यानी कि एफ डैश बराबर F V plus V O by V minus V S को प्रकाश के लिए लागू कर सकते हैं, तो आपका जवाब आएगा इस सूत्र को हम लोग प्रकाश के लिए लागू नहीं कर सकते।
अब सोचिए क्यों नहीं कर सकते, क्या कारण है? भाई ध्वनि भी तरंग है, ये भी तरंग, प्रकाश भी तरंग है, ध्वनि भी चल रही है, ये भी चल रही है, तो क्यों नहीं कर सकते? इसलिए नहीं कर सकते क्योंकि विशिष्ट आपेक्षिकता सिद्धांत के अनुसार से समय नियत नहीं है। याद आया समय विस्तार वाला टॉपिक से? याद आ गया ना भाई? और दूसरा, आप ये भी कहते हैं कि प्रकाश के वेग पर स्रोत या प्रेक्षक के गति का कोई प्रभाव नहीं पड़ता। तो इसमें जो चीज आप मान के चले थे ध्वनि के लिए, भाई समय को नियत मान लिए थे, निरपेक्ष माने थे, और ये भी बोले थे कि ध्वनि पर या ध्वनि के वेग पर प्रकाश, ध्वनि के वेग पर ध्वनि स्रोत और प्रेक्षक के गति का प्रभाव पड़ेगा। <clears throat> तो इसके हिसाब से तो ये दोनों ही चीजें आप प्रकाश के लिए अमान्य हैं। तो हम लोग को क्या करना पड़ेगा भाई? अब ध्वनि के डॉपलर प्रभाव को अलग से अध्ययन करना पड़ेगा। ठीक है, तो मैं पहले आपको ये बता दूं कि ये जो ध्वनि का डॉपलर प्रभाव है वो क्या होता है। ये ध्वनि का डॉपलर प्रभाव या आपेक्षिकी डॉपलर प्रभाव, इसमें क्या होगा? स्रोत, कोई भी स्रोत ले लो, प्रकाश स्रोत कोई सा भी, प्रेक्षक अपने आप को लो। तो जब स्रोत, प्रकाश स्रोत और प्रेक्षक के बीच आपेक्षिक गति होगी तो प्रकाश की आवृत्ति में परिवर्तन होता है। जैसे भाई एक तो टॉर्च मैं दूर से जला रहा हूं, आप दूर हैं, धीरे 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 जब पास आते जाएंगे तो उस टॉर्च के प्रकाश की आवृत्ति में परिवर्तन आपको दिखेगा, दिखेगा ना। तो इसका स्टेटमेंट लिखेंगे आप, कथन, तो यही लिखिए, स्रोत और प्रेक्षक के बीच आपेक्षिक गति के कारण प्रकाश की आवृत्ति में परिवर्तन को, प्रकाश की आवृत्ति में परिवर्तन किसके कारण? प्रकाश स्रोत और प्रेक्षक के बीच गति के कारण, है ना। कैसी गति? आपेक्षिक गति के कारण। प्रेक्षक और प्रकाश स्रोत के बीच आपेक्षिक गति के कारण प्रकाश की आवृत्ति में जो परिवर्तन आता है, जो आभासी परिवर्तन आता है, वो क्या है? डॉपलर प्रभाव है। समझ में आ गया डॉपलर प्रभाव? अब इसके लिए आप ये वाले चित्र पे ध्यान दीजिए। ये चित्र, इस चित्र में खास क्या है? <clears throat> यहां देखिए, ये है आपका प्रकाश स्रोत, ठीक, और आपका ये प्रकाश स्रोत वी वेग से प्रेक्षक की ओर गति कर रहा है, और यहां से क्या निकल रहे हैं? प्रकाश। तो प्रकाश कैसे निकलेगा? श्रृंग और गर्त बनाते हुए चलता है ना भाई, प्रकाश को आप ऐसे दिखाते हो ऐसे, तो मैं उसी को दिखाया हूं, ये श्रृंग को, ये श्रृंग है, बनाते हुए आगे बढ़ रहा है।
तो अब शुरुआत की स्थिति की बात करें, अगर प्रारंभिक स्थिति में अगर आप देखें तो यहाँ क्या आ रहा है, ये देखिए, ये प्रकाश स्रोत है आपका। प्रकाश स्रोत वी वेग से प्रेक्षक की ओर गति कर रहा है। और दूसरा मैं ये कहता हूं कि आपके पास ये प्रकाश यहां से उत्सर्जित हो रहा है किस वेग से, सी वेग से। यहां तक क्लियर हो गई बात, कुछ डाउट है? यहां तक हम लोग आगे चल सकते हैं ना। अब हम लोग ये कहते हैं कि हमारे पास ये जो प्रेक्षक है आपके इस प्रकाश स्रोत को देख रहा है या प्रकाश को देख रहा है, प्रेक्षित कर रहा है, देख रहा है। और कैसे, ध्यान ये रखिए, इस प्रेक्षक के गति या स्थिति का इस सी के ऊपर कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा और ना ही स्रोत के गति या स्थिति का इस, अ, सी के ऊपर कोई प्रभाव पड़ता है, इसको ध्यान में रखिएगा। ठीक है, अब यहां से प्रकाश निकला, ठीक, तो यहां से प्रकाश के लिए जो समय निकल रहा है टी, टी टाइम पे जो निकल रहा है प्रकाश, यहां से टी टाइम पे जो प्रकाश निकल रहा है, तो इसके लिए वो टी नियत नहीं रहेगा। किसके लिए? प्रेक्षक के लिए। प्रेक्षक उसको किस टाइम पे लेगा? अगर आप यहाँ पे कहें कि ये टी टाइम के लिए ले रहे हैं हम लोग, तो आप सीधा सीधा सा कहिए कि भाई ये टी टाइम के लिए है, तो वो टाइम को कितना ऑब्जर्व करेगा? टी डैश समय। ठीक है, तो इस टी डैश समय पे जब वो उसको देखेगा प्रकाश को, तो उतने देर में आपका प्रकाश स्रोत कितना दूर चला आएगा? भाई ये अपनी स्थिति बदल के एस से कहाँ पहुंच जाएगा? यहाँ पे। तो कितनी दूरी चला टी डैश टाइम पे? वी टी डैश दूरी चल गया। क्लियर हुआ? समझ में आया ना? भाई प्रकाश स्रोत की ओर मैं देख रहा हूं, समय कितना था? टी डैश समय। तो टी डैश समय में आपका प्रकाश आगे बढ़ जाएगा, कितना आगे बढ़ जाएगा? वी टी डैश आगे बढ़ जाएगा। उसी प्रकार से यहां जो एक आपका श्रृंग बन रहा है शुरुआत में, तो यहां से प्रकाश निकल के टी डैश समय पश्चात ये कितना पहुंच जाएगा? ये यहां पहुंच जाएगा। तो यहां से लेकर के यहां तक की दूरी कितनी हो जाएगी हम लोग के पास? ये देखिए, ये विस्तार हुआ, सॉरी इसमें ध्यान दीजिए। तो ये प्रकाश यहां से निकला और कहां तक पहुंच जाएगा? यहां तक। तो ये दूरी कितनी हो गई? यहां से लेकर के यहां तक की दूरी सी टी डैश के बराबर। समझ में आया? क्लियर हुआ? अब हम लोग जब तरंग दैर्ध्य को परिभाषित कर रहे थे तो आप कहते थे ये तरंग दैर्ध्य होगा लैम्डा। दो क्रमागत श्रृंग या गर्त के बीच की दूरी को तरंग दैर्ध्य बोलते हैं। तो यहां से लेकर के यहां तक दो क्रमागत श्रृंग या गर्त के बीच की दूरी, ये आ गया। अब इस समीकरण में ध्यान दीजिए आप, क्या आया? ये सी टी डैश पूरा यहां से लेकर के यहां तक, इसमें अगर वी टी डैश को घटा दें सी टी डैश में से वी टी डैश को अगर घटा दें आप तो लेमडा मिल जाएगा। लेमडा यानी कि तरंग दैर्ध्य प्रकाश का। तो मैं आशा कर रहा हूं कि यहाँ तक ये सारी चीजें आपको समझ में आ गई होंगी। एक प्रकाश स्रोत है जो वी वेग से प्रेक्षक की ओर गति कर रहा है, जिससे प्रकाश उत्सर्जित हो रहे हैं किस वेग से? सी वेग से। तो प्रकाश के उत्सर्जन का समय टी और प्रेक्षक द्वारा नापा गया समय क्या होगा? टी डैश। तो आपको इस दोनों में संबंध देखिए, अब टी और टी डैश में संबंध क्या होगा, है ना? समय का विस्तार वाला नियम है आपके पास। चलिए मैं वही दिखाता हूं आपको। ये आ गया। तो माना प्रकाश की आवृत्ति कितनी है? एफ। आभासी आवृत्ति या प्रेक्षक को कितना मिल रहा है वो एफ डैश। तो समय के विस्तार से हम लोग जानते हैं कि टी डैश बराबर T one minus V square by C square होता है। क्लियर हो गया इतना? समझ में आया? ये समीकरण नंबर एक है। अब अपने चित्र में ध्यान दीजिए आप। आपका कहना था कि प्रकाश यहाँ से निकल रहा है टी टाइम पे, और यहाँ जो प्रेक्षक है उसके लिए टाइम कितने का है? प्रेक्षक जो दिख रहा है उसके लिए टाइम कितने का निकल के आ गया? मान लेते हैं ये टी टाइम पे और इसके लिए टी डैश टाइम पे। तो इतने समय में जो समय का अंतर आ रहा है यहाँ पे, समय का विस्तार वाला सूत्र से, तो उस समय में आपका स्रोत एस से निकल के कहाँ जा पहुंच जाएगा? यहाँ तक। कितने समय में? टी डैश समय में। तो ये दूरी कितनी होगी? वी टी डैश, देखिए इसको टी डैश करिए, वी टी डैश। और उसी प्रकार से प्रकाश क्या करेगा? यहाँ से निकलेगा और यहाँ पहुंच गया, तो ये कुल दूरी कितनी हो गई यहाँ से लेकर के यहाँ तक का? सी टी डैश। क्लियर हुआ? और दो क्रमागत श्रृंग या गर्त के बीच की दूरी को तरंग दैर्ध्य कहते हैं, लैम्डा। तो इसमें ध्यान दीजिए, अगर सी टी डैश में से वी टी डैश को घटा दें तो लैम्डा बच जाएगा। चलेगा? चलिए ठीक है, इसी को ले लिया हमने, ये आ गया सी टी डैश बराबर V T dash plus lambda. तो लैम्डा का मान निकालेंगे तो कितना आएगा? यहाँ से इसको ट्रांसफर कर दीजिए इधर, तो ये कितना आ जाएगा? C T dash minus V T dash. दोनों में टी डैश है तो lambda C minus V T dash. यहाँ तक क्लियर है? क्लियर है? और आपको एक सूत्र पता होगा, क्या तरंगदैर्ध्य और आवृत्ति का गुणनफल चाल होता है तरंग के लिए, याद है क्या? आवृत्ति और तरंगदैर्ध्य v होता है, तो यहाँ चूंकि c है इसलिए c लिख दूंगा, ठीक है। तो लैम्डा बराबर कितना होगा? C by, यहाँ आवृत्ति आपने एफ डैश कहा है तो आवृत्ति कितनी? एफ डैश हो जाएगी, ठीक। ये है सूत्र आपका।
Lambda C by F dash आएगा। एफ़ डैश कौन है? प्रेक्षक द्वारा प्रेक्षित प्रकाश की आवृत्ति है। ठीक है, आगे चलाऊं इसको? चलिए आगे अगर गया तो क्या मिला? एफ डैश मिल गया। एफ डैश मिला कि नहीं मिलेगा? ये देखिए पिछला समीकरण, यहाँ ये लेमडा है, लेमडा की जगह क्या रखेंगे आप? सी बाई एफ डैश। यहाँ क्या रखेंगे आप? देखिए यहाँ लेमडा को हटाओगे तो इसके बराबर क्या लिखोगे आप? सी बाई एफ डैश। तो एफ डैश का अगर मान पूछूँ मैं आपसे तो भाई इसको पक्षांतर कर देना इधर और टी डैश का मान रख देना। समझ में आया कि नहीं? तो वही कर रहे हैं। देखिए ये आया आपके पास F dash C by C minus V T dash, T dash का मान T by one minus V square by C square. ठीक है, अब ध्यान दीजिए इसमें अब क्या होगा, ये व, ये सी बटे टी बटे ये, तो ये कहाँ चला जाएगा? ऊपर, तो ये आ गया C root under one minus V square by C square, ये आया। ठीक है, बटे सी माइनस we और ये टी। क्लियर हुआ? किसका मान निकल रहा है ये? आवृत्ति का। ठीक है, अब आगे चलें तो आगे और इसको लेके चलें तो हमारे पास क्या मिल के आएगा? ये देखिए एफ डैश बराबर C F C minus V, ठीक है, one minus V square by C square. Clear है? कैसे? ध्यान दीजिए अब यहाँ एफ कहाँ आ गया, तो ये देखिए यहाँ वन बाई टी का जो मान होता है ये one by T, one by T बराबर एफ होता है। तो यहाँ देखिए ये वन और ये डिवाइडेड बाई टी, तो इसकी जगह क्या लिखोगे आप? एफ। तो ये सी का सी, सी माइनस we का सी माइनस we और root under one minus V square by C square. तो वन बाई टी की जगह क्या रखना है आपको? एफ। हो गया इतना? डाउट तो नहीं हो रहा? चलिए अब ध्यान दीजिए इस पे, तो यहाँ क्या आएगा? F dash C F C minus V. अब यहाँ इसको लघुत्तम ले लें तो यहाँ वन और सी स्क्वायर का C square minus V square by C square आ जाएगा। होगा इतना? अब इस वर्गमूल से अगर सी स्क्वायर बाहर निकलेगा तो कैसे निकलेगा? सी बन के बाहर निकलेगा। तो क्या बचा? वर्गमूल C square minus V square. तो ये दोनों सी, ये वाला सी और ये वाला सी कैंसिल हो गया। ठीक, क्या बचा? एफ, देखिए F root under one C square minus V square by C minus V. ठीक, अब यहाँ देखिए c square minus v square है, उसको मैं क्या लिख सकता हूँ? सी प्लस we और सी माइनस we लिखूँगा ऐसे। और उसके बाद यहाँ देखिए सी माइनस we है, तो इसमें मैं उसको वर्गमूल के अंदर सी माइनस we का होल स्क्वायर कर देता हूँ, तो एक सी माइनस we और यहाँ का एक सी माइनस we cut जाएगा, तो क्या बचेगा? क्या बचा आपके पास? आपके पास बचा ये, देखिए यहाँ एफ डैश बराबर एफ वर्गमूल c plus v c minus v, तो एफ वर्गमूल c plus v by c minus v, क्या आया? एफ डैश का मान। अब यदि हम ये कहें कि यदि प्रकाश स्रोत प्रेक्षक से दूर जाए तो, दूर जा रहा है, दूर जा रहा है मतलब v का साइन बदलिए, v की जगह क्या रखिए? माइनस we रखिए, उल्टा जा रहा है ना, v का मान बदल दो, पहले प्रेक्षक की ओर आ रहा था तो प्लस लिए थे, दूर जा रहा है तो माइनस ले लेते हैं, तो यहाँ रख क्या रख दो, v की जगह माइनस रखते हैं, रखूँ तो c plus we की जगह क्या हो जाएगा? C minus we, और c minus minus we तो क्या आ जाएगा? C plus we. इस प्रकार से <clears throat> आपके पास ये परिणाम निकल के आ गया। क्या निकला? एफ डैश बराबर f c minus v c plus v, अगर दूर जाए तो, और पास आए तो उल्टा। यहां तक समझ में आ गया ना? तो इसी को हम लोग बोलते हैं आपेक्षिकीय डॉपलर प्रभाव। समझ में आया इतना? क्लियर है? तो इस प्रकार से हमने ये देखा कि प्रेक्षक को चूंकि समय में परिवर्तन होता है और प्रकाश का जो वेग है वो प्रेक्षक और स्रोत की गति पर निर्भर नहीं करता, इसलिए हम लोग को ध्वनि के डॉपलर प्रभाव में संशोधन करना पड़ा और उसको हम लोग इस, उसके फार्मूला को, मतलब ध्वनि के डॉपलर प्रभाव वाले फार्मूला को प्रकाश के लिए नहीं लगा सके, सके, इसलिए हमने एक नया सूत्र यहाँ पे निकाल दिया। ठीक है, तो ये है आपका डॉपलर प्रभाव। अब बच गया इस यूनिट में कॉम्पटन प्रभाव। तो कॉम्पटन प्रभाव के लिए मुझे ऐसा लगता है कि आपको प्लांक क्वांटम सिद्धांत और प्रकाश विद्युत प्रभाव आना चाहिए, या क्वांटम सिद्धांत की उत्पत्ति के संबंध में अगर आपको अच्छे से पता हो, उसके बाद अगर आप कॉम्पटन प्रभाव पढ़ें तो ज़्यादा अच्छे से समझ में आ सकता है। तो कॉम्पटन प्रभाव पे हम लोग इसके बाद डिस्कस करेंगे। प्लांक क्वांटम सिद्धांत, क्वांटम सिद्धांत की उत्पत्ति, प्रकाश विद्युत प्रभाव, डिबाई थियरी, ये सारी चीज़ें अगर आप जान जाएंगे उसके बाद आपको इसको पढ़ना आसान हो जाएगा कॉम्पटन प्रभाव को। ठीक है, धन्यवाद। अच्छे से इसको पढ़िए, अच्छे से तैयारी करिए, नोटबुक भी बनाते रहिए। ठीक है, thank you.